पहले से चरमरा रहे आर्थिक हालातों से परेशान चीन के जले पर नमक छिड़कने का काम आजकल ताइवान की कंपनी फॉक्सकॉन कर रही है। खबर है कि फॉक्सकॉन भारत में एक बड़ा निवेश करने जा रही है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक फॉक्सकॉन भारत के एप्पल इंडिया प्लांट में एक बिलियन डॉलर यानी करीब आठ हजार करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है।
फॉक्सकॉन कह रहा है कि हम एक अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट और करेंगे कर्नाटका के एप्पल प्लांट में। तो फॉक्सकॉन को अप्रूवल मिल गया है, एक अरब डॉलर और डाल रहा है। आपने सुना ना, फॉक्सकॉन को एक अरब डॉलर का Modi सरकार ने अप्रूवल दे दी, लेकिन BYD Chinese company electrical vehicles बनाने का वो भी एक अरब डॉलर डाल दी, तो भगा दे यहां से, भाग यहां से, भाग आउट।
ताइवान की ये बहुत ही आपको पता है कि वर्ल्ड फेमस कंपनी है और ये जो सेमीकंडक्टर और दूसरे जो पार्ट्स हैं वो सारे बल्कि मुकम्मल आईफोन तैयार करती है। जो कंपनी है पहले भी ऑलरेडी जो है वो इंडिया के अंदर ये इसकी इन्वेस्टमेंट है।
कि पाकिस्तान तो इस ऐसा मुल्क नहीं है कि जहाँ पर इन्वेस्टमेंट आए, चाहे वो चीन की हो, चाहे वो सऊदी अरब की हो, अरब ममालिक की हो, कहीं की भी हो। तो ये तो एक मेरे ख्याल एक ओवरआर्चिंग ऑब्जेक्टिव है हमारे मुखालफीन का।
इंडिया की तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ भी है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ है और वो काफ़ी हद तक तरक्की कर चुके हैं। हम हम तो काफ़ी पीछे हैं इनसे।
धीरे धीरे जो बड़े बड़े नाम है धीरे धीरे इंडिया आ रहे हैं। ये है क्या चक्कर? ये सिर्फ एक चक्कर है दोस्तों, चाइना की पेट में लात मारने की तैयारी Modi जी की। Modi जी को पता लग गया है कि इनको ना इनसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना, लड़ाई झगड़े से इनको ज्यादा फर्क फर्क पड़ेगा, लेकिन लड़ाई झगड़ा इनका परमानेंट इलाज नहीं है, टेम्पररी इलाज है।
ज़ाहिर बात है हर कंपनी हर इंडस्ट्री जो है अपना फ़ायदा सोचती है, तो उन्होंने इसलिए इंडिया चूज़ किया क्योंकि यार एक तो वहाँ पे मैन पावर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे चीज़ें जो है आपको कॉस्ट टू कॉस्ट मिल जाती हैं।
चाइना तिलमिला गया क्योंकि चाइना को अब दिख रही हैं चीजें उसके हाथ से निकल रही हैं। दोस्तों ये जो चल रहा है ना कि फॉक्सकॉन यहां पे आके कह रहा है कि दो दशमलव सात अरब डॉलर डालेंगे, फिर Modi जी जा रहे हैं एलोन मस्क से मिलने के लिए और एलोन मस्क कह रहा है कि मैं यहाँ पे टेस्ला की फैक्ट्री डालूंगा, फिर हम कह रहे हैं सैमसंग से कि तुम भी अपना प्रोडक्शन यहाँ पे बढ़ाओ और वहां से हटाओ अपनी फैक्ट्री।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि फॉक्सकॉन एक ताइवान की कंपनी है जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा माइक्रोचिप बनाती है। और दोस्तों उन्होंने ऐलान किया था पहले कि वो चाइना में एक बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट ना चाहते हुए भी करेंगे फैक्ट्री बनाने के लिए, क्योंकि दोस्तों ग्लोबली माइक्रोचिप की डिमांड हद से ज्यादा है। लेकिन दोस्तों ताइवान गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं भाई, किसी भी हाल में आप चाइना में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो दोस्तों उन्होंने वो एक बिलियन डॉलर तुरंत शिफ्ट कर दिया भारत में। और दोस्तों कमिट किया है कि वो नब्बे दिन के अंदर भारत में एक बिलियन डॉलर यानी आठ हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, फिक्स हो गए। अब दोस्तों ये खबर सुन के पूरे चाइना में तहलका मचा हुआ है कि चाइना में जो पैसे इन्वेस्ट होने थे वो तुरंत भारत शिफ्ट हो गए। इसी तरीके से बड़ी-बड़ी कंपनियां, चाहे वो एप्पल हो, चाहे वो फॉक्सकॉन हो, और भी बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां, वो चाइना से अपना मैन्युफैक्चरिंग हब शिफ्ट करनी है भारत में। और दोस्तों अब चाइनीज मीडिया में इसका डर साफ-साफ दिख रहा है। दोस्तों मैंने कई चाइनीज मीडिया फॉलो करने की कोशिश की तो वो कह रहे हैं कि भारत जानबूझ के इन कंपनियों को इन्फ्लुएंस कर रहा है ताकि वो चाइना में ना आए। लेकिन दोस्तों अब इन जाहिलों को कौन बताए कि भारत किसी को इन्फ्लुएंस नहीं करता। कोई भी देश भारत में आता है जाता है वो अपने स्वतंत्रता से है।
फॉक्सकॉन को अप्रूवल मिल गया है, एक अरब डॉलर और डाल रहा है। आपने सुना ना, फॉक्सकॉन को एक अरब डॉलर का Modi सरकार ने अप्रूवल दे दी, लेकिन BYD Chinese company electrical vehicles बनाने का वो भी एक अरब डॉलर डाल दी, तो भगा दिया यहां से, भाग यहां से, भाग आउट, उसको भगा दिया।
ये बेंगलोर के एयरपोर्ट के बगल में प्लांट है और ये नई इन्वेस्टमेंट आएगा on, on top of the initial investment, तो टोटल 2.7 बिलियन डॉलर, 2.7 अरब डॉलर का एप्पल की फैक्ट्री फॉक्सकॉन लगाएगा। पहले 1.6 थी, अब 1 बिलियन और हो गई, तो 2 पॉइंट टोटल राउंड ऑफ करके 2.7 बिलियन का 2.7 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट हो गई है। अच्छा दोस्तों, ये क्यों हो रहा है, ये तो डेटा वेटा मैंने आपको दे दिया, अब स्टोरी सुनिए इसके पीछे क्या है। सप्लाई चेन रेजिलियंस की बात है। चाइना को मारना है लात तो पेट में मार रही है, चाइना से मिलिट्री मुकाबला नहीं करना है क्योंकि उससे कुछ होगा नहीं, फायदा उससे होगा नहीं, चाइना को उससे चोट नहीं लगेगी। आप ठोक दो चाइनीज को, सबक सीख जाएंगे, चुप बैठ जाएंगे, लेकिन परमानेंट इसका इलाज क्या है? रावण की नाभि में अमृत था, चाइना की नाभि उसकी इकोनॉमी है, उसकी मिलिट्री नहीं है। China is not a military super power, China is an economic super power. दोस्तों याद रखना, चाइना की जो बड़ी ताकत है उसकी मिलिट्री नहीं है, बड़ी ताकत उसका पैसा है। जब आप पैसे पे एक हल्की सी चोट, आपको देखो इस चोट का फर्क पड़ना शुरू हो गया। ये सिर्फ एक चक्कर है दोस्तों, चाइना की पेट में लात मारने की तैयारी Modi जी की। Modi जी को पता लग गया है कि इनको ना इनसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना, लड़ाई झगड़े से इनको ज्यादा फर्क, फर्क पड़ेगा, लेकिन लड़ाई झगड़ा इनका परमानेंट इलाज नहीं है, टेम्पररी इलाज है। लड़ाई झगड़े से 5-10 साल का इनका इलाज हो जाएगा। इनका परमानेंट इलाज ये है कि इनकी जेब फाड़ दो, इनके कपड़े फाड़ दो, इनके पेट में लात मारो, ये जमीन पे आ जाएंगे। धीरे धीरे काम शुरू हो गया है। इस, इसमें बहुत काम बाकी है दोस्तों, ऐसा इतना आसान नहीं है जितना मैं बोल रहा हूं आपको कि चुटकी बजाई और हो गया ना। China is the manufacturing capital of the world. दुनिया भर के सामान चाइना में मैन्युफैक्चर होते हैं, लेकिन धीरे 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 2 3 4 5 7 हुआ ये कि जब भारत में एप्पल आईफोन बनने लग गए और एप्पल ने बोला कि नहीं हम ये भी चाइना से लेंगे, भारत में डालेंगे, ये भी लेंगे, फिलीपींस को देंगे, ये भी लेंगे, ताइवान को देंगे, ये भी देंगे, फलाना ढिमका दुनिया भर का। जब एप्पल ने बोला तो चाइना ने पता है कैसे रिएक्ट करा? चाइना ने बोला कि कोई भी चाइनीज गवर्नमेंट, कोई भी चाइनीज गवर्नमेंट सर्वेंट, कोई भी सरकारी नौकर कितना भी लेवल का हो, वो एप्पल का फोन नहीं खरीदेगा। लो कर लो बात, एप्पल का फोन नहीं खरीदेगा। ये चाइना, चाइना तिलमिला गया क्योंकि चाइना को अब दिख रही हैं चीजें, उसके हाथ से निकल रही हैं। दोस्तों ये जो चल रहा है ना कि फॉक्सकॉन यहाँ पे आके कह रहा है कि 2.7 अरब डॉलर डालेंगे, फिर Modi जी जा रहे हैं एलोन मस्क से मिलने के लिए और एलोन मस्क कह रहा है कि मैं यहाँ पे टेस्ला की फैक्ट्री डालूंगा, फिर हम कह रहे हैं सैमसंग से कि तुम भी अपना प्रोडक्शन यहाँ पे बढ़ाओ और वहां से हटाओ अपनी फैक्ट्री, और धीरे धीरे जो बड़े बड़े नाम है धीरे धीरे इंडिया आ रहे हैं। ये है क्या चक्कर?
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कैसे बड़ी-बड़ी कंपनियां, चाहे वो टेस्ला हो, फॉक्सकॉन हो, एप्पल हो या फिर और भी बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो आप धीरे-धीरे बड़े-बड़े देशों, चाहे वो चाइना हो चाहे वो यूएसए हो, हर जगह से भारत में अब आ रही है। वहां पे तो उनकी कंपनियां हैं ऑलरेडी, क्योंकि दोस्तों भारत में लेबर सस्ती है, जो रियलिटी है, लेबर सस्ती है, जगह है, सरकार की पॉलिसीज ऐसी हैं कि वो कंपनियां आके यहाँ पे अपनी मैन्युफैक्चरिंग कर सकती है। तो इसलिए दोस्तों वो कंपनियां यहाँ आ रही हैं। और इससे सबसे बड़ा जो फायदा होगा भारत को वो होगा आत्मनिर्भर भारत।
मेड इन इंडिया। दोस्तों जब कंपनियां भारत में बनाएंगी तो उसमें क्या लिखा होगा लोगो, मेड इन इंडिया का, जो कि एक प्राउड की बात होगी। और दोस्तों इकोनॉमिक बूस्टअप जितना मिलेगा वो तो आप समझ ही सकते हैं कि फिर वो चाइना की बराबरी करने में, आ, तीसरे दूसरे नंबर पे इकोनॉमी में बनने पे बहुत ज़्यादा मदद करेगी। दोस्तों ये सब देख के पाकिस्तानी मीडिया की आंखें फटी की फटी रह गई। और दोस्तों मैं आप लोग को बहुत ईमानदारी के साथ बता रहा हूँ, आने वाले 10 सालों में आप लोग उठा के देख लेना कि शायद भारत के सभी राज्यों से जीडीपी पाकिस्तान की पीछे होगी, सभी राज्यों से। गोवा आप देख रहे हो ना, गोवा से भी इनकी पीछे होगी इकोनॉमी पाकिस्तान की। बस दोस्तों वेट करने की हमें ज़रूरत है और जितनी तेज़ी से सरकार लगी हुई है विदेश से कंपनियों को भारत में लाने, पॉलिसीज दोस्तों कुछ ऐसी बनती हैं, बनाई जाती हैं जिससे कंपनियां अट्रैक्ट होती हैं, फॉक्सकॉन जैसी, एप्पल जैसी। पहले क्यों नहीं आई? क्योंकि दोस्तों पहले हमारे पास शायद वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी, और दूसरी बात पहले किसी नेता ने, किसी गवर्नमेंट ने इतनी ज़्यादा कोशिशें ही नहीं की कि हमारे देश में माइक्रोचिप बने, हमारे देश में एप्पल की, वो क्या पहले हमारी जनसंख्या नहीं थी? पहले भी थी, पहले भी 100 करोड़ के ऊपर थी। आज से अगर मैं बात करूँ 8-10 साल पहले भी तो 100 करोड़ नहीं तो 70-75 करोड़ तो थी ही, दूसरी तीसरे नंबर पे हमारी आबादी थी। लेकिन पहले क्यों नहीं आई? सोचने वाली बात है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, जुड़े रहे ऐसी वीडियोस के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।